दो पंजाबी पर्सन्स को एक साथ देखना काफी फन लविंग होता है। ऐसा ही हुआ जब हमारी पंजाब की कटरीना कैफ से मिले रियल पंजाबी मुंडे विक्की कौशल। दरअसल विक्की कौशल शहनाज गिल के show Desi vibes with Shehnaaz Gill में पहुंचे थे, जहां दोनों ने मस्ती भरे अंदाज में पूरा एपिसोड शूट किया।
शराबी।
क्या बात है, पंजाब की कटरीना कैफ,
विक्की जी।
पंजाब की कटरीना कैफ।
ये इंडिया की Shehnaaz Gill.
Yes yes.
Thank you, thank you so much.
एक मिनट पाजी, एक हम लोग को रिक्वेस्ट।
विक्की कौशल आजकल अपनी अपकमिंग फिल्म गोविंदा नाम मेरा के प्रमोशन में बिजी है और अपनी इसी फिल्म को प्रमोट करने विक्की कौशल शहनाज गिल के शो में पहुंचे थे। शो में शहनाज और विक्की की हॉट केमिस्ट्री देखकर फैंस काफी एक्साइटेड हो गए हैं। इस शो की शूट से दोनों की कई रोमांटिक तस्वीरें भी सामने आई हैं, जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। इन तस्वीरों को शेयर करते हुए शहनाज लिखती है, बहुत ही कम बार आप किसी ऐसे स्टार से मिलते हैं जो आपको महसूस करवाता है कि आप उनमें से एक हैं। बहुत ही कम बार आपको ये एहसास होता है कि आप इस व्यक्ति को सदियों से जानते हैं और परिवार की तरह ही। बहुत ही कम बार आपकी दूसरी मुलाकात में क्या आप महसूस करते हैं कि आप इस व्यक्ति को ऐसे जानते हैं जैसे कि परिवार हो। मुझे लगता है कि यही एक रियल स्टार है विक्की कौशल। मैं आपसे एक बार फिर से मिलकर खुश हूँ। आज की बातचीत सिर्फ बातचीत से ज़्यादा थी। मेरी इच्छा है कि आपको अपने जीवन में सफलता, अच्छा स्वास्थ्य और सकारात्मकता हमेशा मिली। गोविंदा नाम मेरा के लिए ऑल the best. Waheguru ji मेहर करे, आपकी फिल्म सुपरहिट हो। तो वहीं विक्की ने भी अपने सोशल मीडिया पर एक तस्वीर पोस्ट की है और शहनाज के लिए एक प्यारा सा नोट लिखा है। विक्की लिखते हैं, शहनाज से मिलना और बातें करना बहुत खुशी की बात है। आप कितनी प्योर सोल है। मैं आपके जीवन के लिए बेस्ट की कामना करता हूँ। विक्की शहनाज। इस शो में विक्की और शहनाज येलो आउटफिट में ट्विनिंग करते हुए भी नजर आ रहे थे और दोनों की केमिस्ट्री फैंस को भी काफी पसंद आ रही है। वर्क फ्रंट की बात करें तो शहनाज गिल जल्द ही सलमान खान और पूजा हेगड़े के साथ किसी का भाई किसी की जान में नजर आने वाली है। ये फिल्म 2023 में ईद के मौके पर रिलीज होगी। इसके अलावा उनके पास एक और फिल्म है जिसमें जॉन अब्राहम, रितेश देशमुख और नोरा फतेही के साथ कॉमेडी करते नजर आएगी।
शहनाज जी
सॉन्ग आ रहा है यार, मेरे को तो खुद नहीं। हाँ, फिफ्थ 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 दिसंबर को।
घनी सैनी।
और आज जो शूट हुआ है वो
गाने का नाम
आज जो शूट हो रहा है वो कब आ रहा है? आज क्या शूट हुआ है? आज तो एपिसोड शूट हुआ ना।
अरे इधर देखो ना प्लीज।
हाँ, ये थोड़ी देर में, थोड़े दिनों में आएगा।
कैसा लगा आपको विक्की सर के साथ शूट करके?
ओ भाई
इधर इधर भी देखो, इधर।
क्या बातें करते हो यार, वो तुम्हें पता चल जाएगा जब शो आएगा ना, तुम्हें समझ आएगा कैसा शो हुआ है।
Yes yes yes
बहुत ही नेचुरल गया है।
शहनाज जी बहुत अच्छे दिख रहे हो आप।
yes yes hit है हमारा शो और हमारा शहनाज जी सब हिट है।
दो दो पंजाबी इकट्ठे होंगे तो तुम्हें लगता है शो अच्छा नहीं बनेगा?
क्या बात है।
I love
आग लगा दिया, आग लगा दिया।
Thank you.
तो वही विक्की कौशल अपनी आने वाली फिल्म गोविंदा नाम मेरा की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं, जो कि 16 दिसंबर को हॉटस्टार पर रिलीज होगी। तो दोस्तों, आपको शहनाज और विक्की की जोड़ी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें gajab khabre.